हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम आपको Chapter 6 जो है आपका EDDE drawing का, उसका दूसरा पार्ट है ये। पहले पार्ट में हमने आपको लगभग 30 क्वेश्चन बताए थे जो कि इस चैप्टर से संबंधित थे, और चैप्टर का जो नाम था आपका ओ अंडरग्राउंड केबल और overhead line जो था, इससे संबंधित चैप्टर था। तो इसके objective questions 30 बता चुके हैं। अब जो ये वीडियो है इसमें भी हम लगभग 32 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो जब तक कुछ लोग लाइव जुड़ते हैं तब तक कुछ बातें आपको बता देते हैं, फिर हम objective questions start करते हैं। देखिए, इस वीडियो में हम आपको 32 क्वेश्चन बताएंगे। इसके बाद आपका Chapter 6 जो है ये ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद अगला वीडियो जो होगा हम उसमें चैप्टर 7 स्टार्ट करेंगे, क्योंकि टाइम बहुत कम है और इसमें अब Chapter 6 के बाद शायद 2 चैप्टर और बचे हैं, 7 और 8। तो 7 और 8, आठवां चैप्टर कल या परसों ख़त्म हो जाएगा, मतलब 10 तारीख तक लगभग ख़त्म हो जाएगा। तो इसके बाद हम शुरू करेंगे UEE, जिसमें आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है लास्ट के 2 चैप्टर। तो उसके ऊपर हम objective questions start करेंगे। हम जो objective questions बनाते हैं उसके अलावा भी आप objective questions बना के खुद से पढ़ सकते हैं। तो चलिए अब हम अपना objective questions देखते हैं इस चैप्टर का। अब हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। इसका पहला का क्वेश्चन नंबर है 31 होगा, क्योंकि पिछले वीडियो में 30 क्वेश्चन बता दिए थे और इस वीडियो में 30 टू 70 क्वेश्चन होगा। तो अब हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि वुडन पोल का उपयोग किस रूप में किया जाता है। पहला ऑप्शन है सिंगल पोल, दूसरा है ए पोल, तीसरा एच पोल और चौथा है ऑल ऑफ एबव। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। जो आप पोल होगा, पोल है आपका, पहला टाइप है आपका वुडन पोल। तो वुडन पोल का उपयोग हम किस रूप में करते हैं, सिंगल पोल के रूप में, ए पोल के, एच पोल के या फिर उपरोक्त तीनों। देखिए इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो चौथा ऑप्शन करेक्ट, करेक्ट है, क्योंकि वुडन पोल जो होता है उसको हम सिंगल पोल के रूप में भी प्रयोग करते हैं, ए पोल के रूप में और एच पोल के रूप में। लेकिन जो इसमें आप, आपका जो एच पोल होता है उसका मैकेनिकल स्ट्रेंथ मतलब यांत्रिक सामर्थ्य बहुत अधिक होता है, इसलिए एच पोल का प्रयोग हम अधिकतर करते हैं। अब हम क्वेश्चन 2 देखते हैं। क्वेश्चन 2 है कि वुडन एच टाइप पोल, मतलब वुडन पोल है उसका जो एच टाइप है वो लाइन सपोर्ट जो है उसका उपयोग किसके लिए, किस में करते हैं हम। तो wooden H type line support का उपयोग को उपयोग में लाया जा सकता है। चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है 132 केवी तक, दूसरा छः सौ छाछठ केवी तक, 332 केवी तक, एन ओ टी मतलब नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग इसका आंसर बताइए कि वुडन एच टाइप जो लाइन सपोर्ट है उसका उपयोग हम कितने केवी तक कर सकते हैं। देखिए इसमें जो सही ऑप्शन है वो आपका पहला ऑप्शन करेक्ट है। एच टाइप जो पोल होता है उसको हम 132 केवी तक की वोल्टेज के लिए कर सकते हैं। और साथ ही आपको बता दें कि जो वुडन एच टाइप पोल होता है उसको हम 132 केवी तक वोल्टेज और 150 मीटर तक का इसका स्पैन होता है।
उसके लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। और इसका मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो होता है सभी प्रकार के पोल से, जैसे कि ए टाइप पोल हो गया आपका और सिंगल टाइप पोल हो गया, इन पोल से पाँच गुना ज़्यादा होता है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है question number three. Question number three कर रहा है कि निम्न में से किस वुडन पोल का यांत्रिक सामर्थ्य उच्च होता है। अभी हमने आपको बता दिया कि वुडन पोल तीन प्रकार के होते हैं, single pole, A type pole, S type pole. तो देखिए इसमें जो ऑप्शन दिया गया है, निम्न में से किस वुडन पोल का यांत्रिक सामर्थ्य उच्च होता है। पहला ऑप्शन है single pole, A type pole, S type pole और नॉट. अब ए एस टाइप पोल आपको पता होगा कि कुछ इस टाइप का एस टाइप से होता है, और जो ए टाइप पोल होता है इस प्रकार से होता है, मतलब ये आपका पोल लगा रहेगा और इसी प्रकार से रहेगा। तो जल्दी से आप लोग इसका आंसर दीजिए कि वुडन पोल जो होता है आपका किस में किसका यांत्रिक सामर्थ्य उच्च होता है। तो अभी हमने आपको बताया कि एस टाइप पोल जो होता है उसका मैकेनिकल स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होता है और इसलिए इसको हम 132 केवी तक की वोल्टेज के लिए प्रयोग कर सकते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, इसमें केवल दो ऑप्शन दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है कि स्टील पोल का प्रयोग छाछठ केवी तक की वोल्टेज और 200 मीटर तक के स्पैन के लिए किया जाता है, ये बात सही है कि गलत है? जल्दी से आप लोग बताइए कि स्टील पोल जो होता है उसका प्रयोग हम छाछठ केवी तक की वोल्टेज और 200 मीटर तक के स्पैन के लिए करते हैं, ये बात सही है, इसलिए इसमें पहला ऑप्शन जो है करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा स्टील ट्यूबुलर पोल। आपको बता दें स्टील ट्यूबुलर पोल जो होता है स्टील पोल का ही एक क्या होता है, एक टाइप होता है। तो पूछ रहा है कि स्टील ट्यूबुलर पोल का जीवन काल कितना होता है। चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है पचास ईयर, दूसरा ऑप्शन है दो सौ ईयर, तीसरा है आठ सौ ईयर, चौथा एन ओ टी। तो बिल्कुल ही इजी क्वेश्चन है, इसके ऑप्शन से ही पता चल रहा है इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसमें जो सही ऑप्शन होगा स्टील ट्यूबुलर पोल का जीवन काल जो होता है पचास ईयर लगभग होता है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है रेल पोल। तो रेल पोल जो होता है स्टील पोल का ही एक टाइप होता है। करा है कि रेल पोल का प्रयोग तैंतीस केवी तक की वोल्टेज, तैंतीस केवी तक की वोल्टेज के लिए उपयोग होता है। चार ऑप्शन सही, दो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से, ट्रू या फॉल्स। तो देखिए जो रेल पोल होता है उसका प्रयोग हम तैंतीस केवी तक की वोल्टेज के लिए करते हैं। तो इसमें जो सही ऑप्शन है आपका पहला ऑप्शन करेक्ट है।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है question number seven. Question number seven है कि क्रॉस आर्म का प्रयोग किया जाता है। देखिए, हमने एक पिछले एक वीडियो बनाया था, इसका पहला पार्ट वन में, इसमें हमने एक क्वेश्चन दिया था कि क्रॉस आर्म किस मटेरियल का बना होता है, तो उसमें गलत हो गया था, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था। जो क्रॉस आर्म आपका होता है वो वुडन से भी बन सकता है, स्टील का चैनल हो या फिर स्टील एंगल हो, उससे भी बनता है क्रॉस आर्म। तो इसमें सही ऑप्शन सही कर लीजिएगा उसको। ये क्वेश्चन देखते हैं कि क्रॉस आर्म का प्रयोग होता है, चार ऑप्शन है, रक्षण तार को बांधने के लिए, लाइन इंसुलेटर को सहायता देने के लिए, ब्रेसिंग के लिए, ऑल ऑफ एबव। तो जल्दी से इसका आंसर करिए कि क्रॉस आर्म का प्रयोग किस में करते हैं, रक्षण तार को बांधने के लिए, लाइन इंसुलेटर को सपोर्ट देने के लिए या फिर ब्रेसिंग के लिए। इसमें जो सही ऑप्शन है वो चौथा ऑप्शन करेक्ट है, ऑल ऑफ एबव, क्योंकि तीनों जो ऑप्शन है उसका उसके लिए हम क्रॉस आर्म का प्रयोग करते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number eight. Question number eight कर रहा है कि क्या यह आवश्यक है कि लकड़ी के पोल के साथ लकड़ी का क्रॉस आर्म प्रयोग करें, या फिर जो अगर स्टील का पोल है तो उसके साथ स्टील का एक क्रॉस आर्म का प्रयोग करें। तो आप इसका आंसर बताइए, सही बात है या कि गलत, कि लकड़ी का पोल है, अगर, अगर लकड़ी का पोल प्रयोग कर रहे हैं तो उसके साथ हम लकड़ी का ही क्रॉस आर्म प्रयोग करना चाहिए। ये बात जो है वो गलत बात है। ये इसका आंसर है नो, क्योंकि लकड़ी की क्रॉस आर्म के साथ ज़रूरी नहीं है कि हम लकड़ी का ही क्रॉस आर्म का प्रयोग करें। अगर लकड़ी सस्ती है और आसानी से उपलब्ध हो जाती है तो लकड़ी की क्रॉस आर्म को हम हर प्रकार के पोल पर लगा सकते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कर रहा है कि पिन इंसुलेटर के लिए किस प्रकार के लैंप का प्रयोग करते हैं। पिन इंसुलेटर के लिए किस प्रकार के क्लैंप का प्रयोग करते हैं। चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है एफ क्लैंप, दूसरा है ई क्लैंप, तीसरा है बोथ वन एंड टू और चौथा है एन ओ टी मतलब नन ऑफ these. तो आप लोग बताइए कि पिन इंसुलेटर के लिए हम किस प्रकार के क्लैंप का प्रयोग करते हैं। इसमें जो सही ऑप्शन है वो है तीसरा ऑप्शन सही है, एफ क्लैंप और ई क्लैंप का प्रयोग करते हैं हम पिन इंसुलेटर के लिए। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस कि साइकिल इंसुलेटर के लिए किस प्रकार का क्लैंप प्रयोग करते हैं। तो पहला ऑप्शन है डी और आई क्लैंप, एच और T clamp, both N O T none of these. तो आप बताइए कि साइकिल इंसुलेटर के लिए किस प्रकार के क्लैंप का प्रयोग करते हैं। तो इसमें जो सही ऑप्शन है वो पहला ऑप्शन करेक्ट है, साइकिल इंसुलेटर के लिए हम डी या आई क्लैंप का प्रयोग करते हैं।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number eleven. Question number eleven है कि ट्रांसमिशन व डिस्ट्रीब्यूशन में, डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में प्रयोग किया जाने वाला इंसुलेटर है। इसके चार ऑप्शन है। पहला है split insulator, stay insulator, cycle insulator, A O A मतलब ऑल ऑफ एबव। तो जल्दी से आप लोग इसका आंसर बताइए कि ट्रांसमिशन व डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में प्रयोग किए जाने वाला इंसुलेटर है। इसमें जो सही ऑप्शन है आपका चौथा ऑप्शन करेक्ट है। ट्रांसमिशन व डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में हम जो उपरोक्त तीन इंसुलेटर दिए गए हैं, स्प्लिट, स्टे और साइकिल, इनका प्रयोग कर सकते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि लाइन कंडक्टर के लिए मुख्यतः पदार्थ है। क्वेश्चन नंबर बारह, लाइन कंडक्टर के लिए मुख्यतः पदार्थ है। पहला ऑप्शन है कॉपर, दूसरा है फास्फर ब्रॉन्ज और तीसरा है स्टील, चौथा ए ओ ए मतलब ऑल ऑफ एबव। तो इसमें जो सही ऑप्शन है आपका वो चौथा ऑप्शन सही है। आप इसको याद रखे रहिए कि लाइन इंसुलेटर, लाइन कंडक्टर के लिए हम कॉपर हो गया, फास्फोरस ब्रॉन्ज हो गया और स्टील का प्रयोग करते हैं। देखिए ये जो तीन ऑप्शन है इसमें से ही कई प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपको थोड़ा जि-, जिसमें लगे कि इसमें ऑप्शन भी महत्वपूर्ण है, ऑप्शन को भी याद रखा करिए आप लोग कि लाइन कंडक्टर के लिए हम कॉपर, फास्फर, ब्रॉन्ज और स्टील का प्रयोग करते हैं, ये इसको याद रखना है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, करा है कि overhead लाइन में उपयोग होने वाले चालक में नहीं होना चाहिए। पहला ऑप्शन है उच्च चालकता, दूसरा है हाई रेजिस्टेंस, तीसरा है टेंसाइल स्ट्रेंथ, चौथा है लो टेम्परेचर कोएफिशिएंट मतलब कि निम्न, निम्न ताप गुणांक। तो जल्दी से इसका आंसर करिए कि overhead लाइन में उपयोग होने वाले चालक में कौन सा, इसमें से जो प्रॉपर्टीज है कौन सा प्रॉपर्टी नहीं होना चाहिए। तो देखिए जो overhead लाइन होता है उसमें उच्च चालकता होनी चाहिए, ये बात सही है। और हाई रेजिस्टेंस जो है, हाई रेजिस्टेंस नहीं लो रेजिस्टेंस होना चाहिए, तो ये बात गलत है। और तीसरी बात भी सही है कि टेंसाइल स्ट्रेंथ होना चाहिए और निम्न ताप गुणांक होना चाहिए, इसलिए इसमें जो सही ऑप्शन है आपका हाई रेजिस्टेंस सही है, ये गुण नहीं होना चाहिए। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि आई ई इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल के अनुसार 1.6 किलोमीटर में कम से कम कितने अर्थिंग व्यवस्थित होने चाहिए। तो पहला ऑप्शन है इसका एक, दूसरा का दो, तीसरा तीन, चौथा चार। तो आप बताइए कि इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल के अनुसार 1.6 किलोमीटर में कम से कम कितने अर्थिंग व्यवस्थित होने चाहिए। इसका सही ऑप्शन है कम से कम चार अर्थिंग व्यवस्थित होना चाहिए।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कर रहा है कि पोल के अर्थिंग के लिए पोल से अर्थिंग की कितनी दूरी रखी जाती है। पोल के जब अर्थिंग की जाती है तो उसमें पोल से अर्थिंग की कितनी दूरी रखी जाती है। पहला ऑप्शन है थ्री टू फाइव मीटर, दूसरा है नाइन टू टेन मीटर, तीसरा है सिक्स टू एट मीटर और चौथा है N O T none of these. इसमें जो सही ऑप्शन है आपका पोल के अर्थिंग के लिए पोल से अर्थिंग की दूरी तीन से पाँच मीटर रखी जाती है। अलग अलग बुक में अलग अलग वैल्यू दिया होगा, लेकिन जो थ्री टू फाइव के अप्रॉक्सीमेटली जो होगा वैल्यू वही सही होगा। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कर रहा है कि पोल की अर्थिंग में यांत्रिक क्षति से बचने के लिए अर्थिंग पाइप को ज़मीन से कितनी सेमी नीचे रखा जाता है। मतलब कि जब पोल की अर्थिंग करते हैं तो मैकेनिकल डैमेज से बचने के लिए अर्थिंग पाइप को हम ज़मीन से कितना नीचे रखते हैं। चार ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है साठ सौ सेमी, दूसरा साठ सेमी, तीसरा नब्बे सेमी, चौथा एक सौ पचास सेमी। इसमें जो सही ऑप्शन है वो दूसरा ऑप्शन करेक्ट है, साठ सेमी। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि स्टे अरेंजमेंट किन स्थितियों में, किन सिचुएशन में किया जाता है। पहला ऑप्शन है सेक्शन पोल पर, दूसरा है लाइन के डबल पोलों पर, तीसरा है पहाड़ पर स्थित लाइन सपोर्ट पर, चौथा है सभी। तो स्टे अरेंजमेंट जो होता है किन स्थितियों में करते हैं, तो इसमें जो सही ऑप्शन है वो चौथा ऑप्शन करेक्ट है। स्टे अरेंजमेंट जो है हम सेक्शन पोल पर भी, लाइन के डबल पोल पर भी, और अगर लाइन सपोर्ट आपको पहाड़ों पर स्थित है तो हम स्टे अरेंजमेंट का प्रयोग करते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये सारे जो क्वेश्चन आपको बता रहे सारे से क्वेश्चन जो सिलेबस से हैं, एक भी क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस नहीं है। अब आपके जो जो सिलेबस है उसमें दिया है कि लाइन लाइन जो आपका पोल होता है उसकी कंक्रीटिंग कैसे करते हैं, तो उससे संबंधित ये क्वेश्चन है कि लाइन सपोर्ट की कंक्रीटिंग के लिए किस अनुपात का सीमेंट कंक्रीट में उपयोग में लाया जाता है। चार ऑप्शन है इसके। पहला ऑप्शन है एक अनुपाते चार अनुपाते आठ, दूसरा है चार अनुपाते नौ अनुपाते छः, तीसरा है दो अनुपाते एक अनुपाते छः, और चौथा है आपका जो ऑप्शन है वो आपको पता ही है कि एन ओ टी है, मतलब नन ऑफ these. तो जल्दी से आप लोग इसका आंसर बताइए कि लाइन सपोर्ट की कंक्रीटिंग के लिए हम किस अनुपात का सीमेंट कंक्रीट उपयोग में उपयोग में लाते हैं। इसमें जो सही ऑप्शन है पहला ऑप्शन सही है, एक अनुपात चार अनुपात आठ के अनुपात में हम सीमेंट कंक्रीट का प्रयोग करते हैं।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि लाइन सपोर्ट की अर्थिंग के लिए किस पाइप का प्रयोग होता है? तो इसमें जो पहला ऑप्शन है जी आई पाइप, दूसरा वुडन पाइप, तीसरा प्लास्टिक पाइप, चौथा N O T, none of these. तो आपको पता ही है कि लाइन सपोर्ट की अर्थिंग के लिए हम G I pipe, galvanised iron pipe का प्रयोग करते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है question number twenty. Question number twenty है कि underground line का मेन कंपोनेंट है। चार ऑप्शन है इसमें। पहला ऑप्शन है केबल लक्स, दूसरा केबल बॉक्स, तीसरा केबल ब्रंच, केबल ट्रंच है यहाँ पे, केबल ब्रंच गलती से टाइप हो गया, और चौथा है ऑल ऑफ एबव। तो अगर आप underground line जब चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें पता होगा आपको कि underground line जो है उसके मेन कंपोनेंट होते हैं cable lugs, cable box, cable trench. तो इसमें चौथा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number twenty one. Question number twenty one का रहा है कि एल टी लाइन वितरण में, मतलब एल टी लाइन distribution में आवश्यक पोल की संख्या की गणना करने का सूत्र क्या है। क्वेश्चन का कहने का मतलब है अगर एल टी लाइन distribution जो है अगर इसमें पोल की संख्या को गणना करना हो तो किस सूत्र का प्रयोग करते हैं। पहला ऑप्शन है length upon span plus one, length upon span plus ten, span upon length plus one, चौथा है span upon length plus ten. तो इसका आंसर आप लोग बताइए। इसका जो सही आंसर है वो सूत्र जो है वो है length upon span plus one का प्रयोग करते हैं। तो पहला ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि जो लाइन सपोर्ट की अर्थिंग करते हैं उससे करा कि what type of earthing is used by transmission line. Transmission line के द्वारा किस अर्थिंग का प्रयोग, अर्थिंग के किस टाइप का प्रयोग करते हैं। तो चार ऑप्शन है। पहला है plate earthing, rod earthing, strip earthing, चौथा एनी ऑफ एबव। जो I M R E का क्वेश्चन पूरा पूरा सॉल्व कर लिया होगा उसको पता होगा कि इस चैप्टर से कितने सारे question I M R E subject से मैच कर रहे हैं। इसमें जो सही ऑप्शन है आपका वो चौथा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट है। हम स्ट्रिप अर्थिंग का प्रयोग करते हैं ट्रांसमिशन लाइन के लिए। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस, कराए कि लाइन सपोर्ट की अर्थिंग के लिए सामान्यतः किस अर्थिंग का प्रयोग करते हैं। इसका पहले पिछले वाला जो क्वेश्चन था वो ट्रांसमिशन लाइन की अर्थिंग था और ये क्वेश्चन है लाइन सपोर्ट की अर्थिंग के लिए। तो चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है इसमें pipe earthing, plate earthing, both, N O T. तो बताइए आप लोग लाइन अर्थिंग सपोर्ट की अर्थिंग के लिए किस अर्थिंग का प्रयोग करते हैं। इसमें जो सही ऑप्शन है आपका है पाइप अर्थिंग का प्रयोग करते हैं।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका question number twenty four, cable lug connect होते हैं। पहला ऑप्शन है केबल बॉक्स से, केबल से, और तीसरा है केबल ग्लैंड से, और चौथा है केबल क्लैंप से। तो आप लोग को नहीं पता होगा केबल लग क्या होता है। इसके लिए आप लोग अंडरग्राउंड केबल ड्राइंग का बुक खोल लीजिए, अंडरग्राउंड केबल चैप्टर को खोलिए, उसमें आपको पता होगा जो केबल लग है वो अंडरग्राउंड केबल का ही कम, मेन कंपोनेंट है। तो आप बताइए केबल लग किससे कनेक्ट होता है। इसमें सही ऑप्शन है दूसरा ऑप्शन कनेक्ट सही है, केबल लग जो होता है केबल से ही कनेक्ट होता है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number twenty five. Question number twenty five का रहा है कि केबल बॉक्स कनेक्ट होते हैं। पहला ऑप्शन है टर्मिनल से, दूसरा है ज्वाइंट से, तीसरा बोथ वन एंड टू, और चौथा है एन ओ टी मतलब नन ऑफ these. तो जल्दी से बताइए आप केबल बॉक्स किससे कनेक्ट होता है। इसमें जो आपका सही ऑप्शन है केबल बॉक्स जो है आपका टर्मिनल और ज्वाइंट से कनेक्ट होता है, तो तीसरा ऑप्शन जो है इसमें सही है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है question number twenty six. Question number twenty six का रहा है कि गैल्वेनाइज्ड स्टील वायर का यूज किया जाता है। पहला ऑप्शन है स्टे वायर के रूप में, दूसरा अर्थ वायर के रूप में, तीसरा स्ट्रक्चर कंपोनेंट में, चौथा है ऑल ऑफ एबव। तो जो गैल्वेनाइज्ड स्टील वायर होता है उसका प्रयोग हम स्टे वायर में भी, अर्थ वायर में भी और स्ट्रक्चर कंपोनेंट के लिए भी कर सकते हैं। तो इसमें चौथा ऑप्शन जो है आपका करेक्ट है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन करा है कि एच वी ट्रांसमिशन लाइन किस इंसुलेटर का प्रयोग करता है। चार ऑप्शन है इसके। पहला ऑप्शन है पिन टाइप इंसुलेटर, दूसरा है सस्पेंशन इंसुलेटर, और तीसरा है बोथ वन एंड टू, और चौथा है नन। तो जो उसमें सही ऑप्शन है वो तीसरा ऑप्शन करेक्ट है। एच वी ट्रांसमिशन लाइन जो होता है पिन टाइप इंसुलेटर और सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर का प्रयोग करता है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number twenty eight. Question number twenty eight है कि the underground system can not be operated above, मतलब कि अंडरग्राउंड सिस्टम जो होता है किस वोल्टेज पर उसको ऑपरेट नहीं किया जा सकता है। पहला ऑप्शन है चार सौ चालीस वोल्ट, दूसरा ग्यारह के वी, तीसरा तैंतीस के वी, चौथा है छाछठ के वी। इसमें जो सही ऑप्शन है वो आपका है छाछठ के वी सही है।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका question number twenty nine. Question number twenty nine कह रहा है कि एच टी लाइन के लिए केबल ट्रंच, आपको पता है कि अंडरग्राउंड केबल में ये वर्ड आया हुआ केबल ट्रंच, तो केबल ट्रंच की गहराई कितनी होती है? पहला ऑप्शन है सेवेंटी टू हंड्रेड सेमी, दो सौ सेमी, बीस से पचास सेमी, तीस सेमी। तो इसमें जो सही ऑप्शन है आपका, तो एच टी लाइन के लिए केबल ट्रंच की गहराई जो होती है वो सत्तर से सौ सेमी होती है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty. Question number thirty करा है कि स्टे अरेंजमेंट किस एंगल पर होता है? पहला ऑप्शन है इसमें पैंतालीस अंश, दूसरा साठ अंश, तीसरा तीस अंश, चौथा है नब्बे अंश। तो इसमें जो सही ऑप्शन है आपका, जल्दी से बताइए आप लोग, स्टे अरेंजमेंट जो होता है किस एंगल पर होता है? सही ऑप्शन इसमें पैंतालीस अंश है कि पैंतालीस अंश पर होता है, और किसी स्पेशल केस में तीस अंश पर भी होता है, लेकिन इसमें स्टे अरेंजमेंट जो होता है नॉर्मली वो पैंतालीस अंश पर होता है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number thirty one. Question number thirty one है कि लाइन सपोर्ट की लेंथ और टाइप डिपेंड करता है। पहला ऑप्शन है पावर पर, दूसरा है स्पैन पर, और तीसरा है वोल्टेज, चौथा है ऑल ऑफ एबव। एक बार क्वेश्चन फिर से देखते हैं कि लाइन सपोर्ट की लेंथ और टाइप किस पर डिपेंड करता है, पावर पर, स्पैन पर, वोल्टेज पर या फिर सभी पर। इसमें जो सही ऑप्शन है वो है जो होता है चौथा ऑप्शन सही है, ऑल ऑफ एबव। जो लाइन सपोर्ट होता है आपका, लेंथ और उसका टाइप जो होता है इन सभी पर डिपेंड करता है। तो अब आज के इस वीडियो में इतना ही। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, लेकिन कुछ बातें आपको बता दें। देखिए जो इसमें आपको पहले एक सिलेबस दिखा देते हैं इसका एक बार। आप यहाँ पर सिलेबस बिल्कुल क्लियरली देख पा रहे होंगे। अब हमको आप हम हम आपको Chapter 6 बता रहे हैं, सॉरी हम आपको Chapter 6 बता रहे हैं, जो चैप्टर नेम है estimation of overhead and underground distribution line. तो आप इसमें सिलेबस में देख लीजिए। देखिए पहले क्या पढ़ना है आपको, यही पढ़ना है कि main component of overhead line, फिर लाइन सपोर्ट पर भी क्वेश्चन आपको बहुत सारा बता दिए, क्रॉस आर पर भी, और क्लैंप आपको बता दिए जो एफ, एफ क्लैंप था, ई क्लैंप था, कंडक्टर एंड स्टे सेट्स बता दिए, लाइटनिंग अरेस्टर पर क्वेश्चन नहीं हुआ है। लाइटनिंग अरेस्टर पर क्वेश्चन इसलिए नहीं कराए क्योंकि जो I M R E subject था उसमें लाइटनिंग अरेस्टर था, इसलिए हमने लाइटनिंग अरेस्टर संबंधित कोई क्वेश्चन नहीं लिया है। डेंजर प्लेट पर भी एक या दो क्वेश्चन हो गया। फिर इसके बाद है आपका एंटी क्लाइम्बिंग डिवाइस है, फिर बर्ड गार्ड है, जंपर है, ई टी सी। तो ये सारे जो टॉपिक्स हैं वो आपके जो है I M R subject में है, वहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन इससे करा चुके हैं। और इसमें देखिए एक इंसुलेटर भी था, इंसुलेटर समझ मतलब pin type insulator, cycle type insulator, strain insulator, ये जो इंसुलेटर से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं वो I am R A में से संबंधित बहुत क्वेश्चन करा चुके हैं, इसलिए इस वीडियो में इंसुलेटर से संबंधित कोई भी क्वेश्चन नहीं लिए हैं। तो इस ये टॉपिक आपका अब खत्म होता है। अब अगला वीडियो जो आपको लेके आएंगे वो होगा आपका सातवां chapter estimation of service connection. अगर आप क्वेश्चन बनाते हैं खुद से, तो अगर आप चाहते हैं उसको वीडियो में हम बताएं और लोगों तक ब-, बताएं उसको, तो आप मुझे मेरे पास भेज दीजिए, हम उसको और लोगों तक पहुंचा देंगे। तो अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। अगला चैप्टर होगा आपका estimation ऑफ सर्विस कनेक्शन, और इसकी पीडीएफ धीरे-धीरे हम भेज रहे हैं टेलीग्राम चैनल पर, लगभग दूसरे या तीसरे चैप्टर तक भेज दिए हैं। लाइटिंग स्कीम जो चैप्टर है आपका, उसका पीडीएफ आज या कल मिल जाएगा, क्योंकि पीडीएफ रेडी हो रहा है अभी।